इस खान के बहुत बड़े फेन है बाहु बली प्रभास, करना चाहते हैं उनके साथ काम इस साल की सबसे ज्यादा चर्चा में रहने वाली फिल्म साहू का प्रमोशन इन दिनों जोरों शोरों से चल रहा है बतादें कि शद्धा कपूर और प्रभास फिल्म के प्रमोशन में व्यस्त चल रहे हैं हाल ही में टीवी के मशूर रियलिटी शो नजबलिय नौ के सेट पर यह जोड़ी पहुंची थी और रवीना टंडन के साथ जम कर मस्ती की सोशल मीडिया पर नचबलिय के सेट की कुछ दस्वीरें वायल हुई है जिन में रवीना टंडन और प्रभास ठुमके लगाते नज़र आ रहे हैं प्रभास ने नचबलिय के सेट पर रवीना टंडन से धेर सारी बात चीद की और फिल्म के बारे में काफी कुछ बताया इसके अलावा इन्होंने अपनी परसनल लाइफ के बारे में भी बहुत कुछ कहा इस खान के बहुत बड़े हैं फैन प्रभास आपको बता दें कि प्रभास बलिवुड फिल्में देखना भी पसंद करते हैं और वे हमेगा स्टार सल्मान खान के बहुत बड़े फ्यान हैं और वे उनके साथ काम भी करना चाहते हैं आपको बता दें कि इन्होंने रवीना टंडन के साथ सल्मान खान की फिल्म के के गाने जुमे की रात पर थुमके लगाये थे और सल्मान की तरह उन्होंने भी मूह में रवीना टंडन का पलू लेकर डांस किया था सल्मान खान के अलावा प्रभास रवीना टंडन के भी बहुत बड़े फ्यान है और वेह बच्पन से ही प्रभास का पहला क्रश रही है अगर हम बात करें फिल्म साहो के बारे में तो यह फिल्म तिस अगस्त को रिलीज होने के लिए तयार है फिल्म में श्रद्धा कपूर के अलावा प्रभास नील नितिन मुकेश, जैकी श्रॉपह और मंदीर अबेदी जैसी बड़ी स्टार कास्ट नजर आने वाली है इस फिल्म को बनाने में फिल्म मेकर को करीब 2 साल का वक्त लगा है और फिल्म की रिलीज डेट कई बार चेंज भी की जा चुकी है लेकिन अब थिस अगस्त को रिलीज होना फाइनल है फिल्म में एक्षन के साथ साथ रोमांस, सस्पींट्स और कॉमेडी कातर का भी देखने को मिलेगा कहा जा रहा है कि एक्षन के मामले में यह फिल्म होलिवोर्ड को भी टक कर देगी लेकिन यह तो आने वाला वक्त ही तरे करेगा लोग इस फिल्म को पसंद करेंगे या नहीं वैसे बिग बजट और शानदार स्टार कास्ट को देखते हुए हम अंदाजा लगा सकते हैं यह फिल्म 30 अगस्त को रिकॉर्ड दोड कलेक्शन करने वाली है